नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे कि कैसे हम ऑनलाइन टेस्ट डिज़ाइन करें बच्चों को, जो कि आजकल हम देख रहे हैं कि ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, तो जिस कारण से हमें उनका ऑनलाइन टेस्ट भी लेना पड़ेगा। तो आज हम Google Form की सहायता से टेस्ट डिज़ाइन करना देखते हैं कि कैसे हम बच्चों का ऑनलाइन असेसमेंट करेंगे। तो सबसे पहले जो हमें करना है वो ये ध्यान रखना है कि देखिए यहाँ पे ये जो सिंबल आ रहा है, यहाँ पे हमने चूँकि ऑलरेडी लॉगिन करके रखा है, आप इस सिंबल यहाँ पे क्लिक करके अपना लॉगिन कर सकते हैं, जो कि हमने ऑलरेडी यहाँ पे देखिए लॉगिन करके रखा हुआ है। ये हमारा ऑलरेडी लॉगिन है, आपको कुछ नहीं करना है। इस पर क्लिक करेंगे, अपना जो भी ईमेल आईडी है और जो भी उसका पासवर्ड है वो ईमेल आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लीजिए। कहाँ है ये? गूगल पे। सबसे पहले गूगल पे पहुँच के इसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है Google Form. Google Form लिख के और हमें सर्च कर देना है। ठीक है, Google Form लिख के जैसे ही हम सर्च करेंगे तो हमारे पास कुछ वेबसाइट आ जाएंगी और यहाँ पे हमें जाना है ये Google Form साइन इन पे। देखिए ये जो लिखा हुआ है Google Form साइन इन, ये ज़रूर ध्यान दीजिएगा, वेबसाइट गूगल डॉट कॉम, बाकी एडवर्टीज़मेंट वाली वेबसाइट पे हमें नहीं जाना है। तो इसमें हम जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे, कहाँ पे क्लिक करना है हमें, इस Google Form साइन इन पे क्लिक कर देना है हमें। तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और जैसे ही हमने क्लिक किया तो हमने देखा कि एक फॉर्म आ गया। अब हम एक टेस्ट डिज़ाइन करके देखते हैं। जब भी हम टेस्ट डिज़ाइन करें तो सबसे पहले देखिएगा यहाँ पे ये जो तीन डॉट दिख रहे हैं आपको, तीन डॉट, ये जो तीन डॉट दिख रहे हैं, इन तीन डॉट पे क्लिक करेंगे तो हमें एक सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा। देखिएगा कैसे ये क्लिक किया हमने और ये आपको सेटिंग का ऑप्शन दिख गया, ये दिखा सेटिंग का ऑप्शन। तो इस सेटिंग पे अब हमें क्लिक करना है। तो सेटिंग पे क्लिक करते हैं। सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए एक तो जनरल दिखा, इसमें हमें क्या करना है, अगर देखिए लिखा हुआ है कलेक्ट ईमेल एड्रेस, ये जो लिखा हुआ है कलेक्ट ईमेल एड्रेस, अगर हम इस पे क्लिक कर देंगे तो जो बच्चे जो हमारा टेस्ट देंगे ऑनलाइन टेस्ट, उनका ईमेल आईडी हमारे पास आ जाएगा। तो हम यहाँ पे टिक कर देते हैं। इसके बाद नीचे लिखा हुआ है रिस्पॉन्स रिसिप्ट, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन मार्क पे आप चेक कर सकते हैं, यहाँ लिखा है respondents receive a copy of their response, मतलब जो स्टूडेंट टेस्ट देगा उस स्टूडेंट के पास उसकी एक कॉपी पहुंच जाएगी कि उसने टेस्ट में कौन-कौन से आंसर टिक किए हैं। तो ये भी ठीक है, इस पे भी हम टिक कर देते हैं रिस्पॉन्स रिसिप्ट।
इसके बाद लिखा हुआ है इफ़ रिस्पोंडेंट रिक्वेस्टेड। अब इस पे आप पे आप पे डिपेंड करता है। इसमें पहला ऑप्शन जो है वो ये बताता है कि अगर स्टूडेंट रिक्वेस्ट करेगा तो ही उसके पास रिस्पॉन्स शीट पहुंचेगी, और दूसरा है ऑलवेज। तो हमारे हिसाब से आप ऑलवेज पे क्लिक कीजिए कि हर बच्चे के पास उसकी रिस्पॉन्स शीट पहुंचना चाहिए। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो देखिए लिखा हुआ है requires sign in limit to one response. तो यही हमें टिक करना चाहिए, क्योंकि अगर हम लिमिट नहीं करेंगे तो एक बच्चा कितने भी बार वो टेस्ट देगा और वो बार बार एडिट करता रहेगा। तो हमें क्या करना है, लिमिट टू वन रिस्पॉन्स पे क्लिक कर देना है, जिसमें कि उस बच्चे को लॉगिन करना रिक्वायर्ड होगा तो वो अपनी ईमेल आईडी से लॉगिन करेगा और उसके बाद दोबारा रिस्पॉन्स नहीं दे पाएगा एक बार जो उसने टेस्ट दे लिया। इसके बाद लिखा हुआ है respondents can edit after submit. तो देखिए ये आपको नहीं करना है। इस पे अगर एडिट आफ्टर सबमिट पे आप क्लिक कर दोगे तो वो एक बार टेस्ट सबमिट करने के बाद फिर से उसको एडिट कर सकता है, अपने आंसर्स को एडिट कर सकता है। ये चीज़ हमें तब काम आएगी जब हम किसी बच्चे से अटेंडेंस फिल कराएं। इसमें ऑनलाइन अटेंडेंस का भी ऑप्शन है, हम लोग ऑनलाइन अटेंडेंस भी बना सकते हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो में लाएंगे। तो वहाँ पर हम इस पर टिक कर देंगे एडिट आफ्टर सबमिट कि अगर किसी ने अटेंडेंस फिल की, कुछ गलती हो गई तो वो दोबारा एडिट कर सके। तो ये नहीं है। इसके बाद नीचे लिखा हुआ है see summary charts and text response. तो अगर आप चाहते हैं कि जितने बच्चों ने टेस्ट दिया है उन सभी का रिकॉर्ड, रिकॉर्ड मीन्स कि किसके कितने मार्क्स आए हैं वो सारे डिटेल अगर आप सारे बच्चों के साथ शेयर करना चाहते हैं तो फिर आप इस पर टिक कर सकते हैं, और अगर नहीं चाहते हैं तो आप इस पर टिक ना करें। तो मैं यहाँ पे करके बताता हूँ मेरे हिसाब से कि मैं शेयर करना चाहता हूँ डिटेल सारे बच्चों के साथ, तो मैंने यहाँ पे टिक कर दिया। और इसके बाद देखिए यहाँ पे ये हमने जनरल पे कर लिया। इसके बाद ये लिखा हुआ है प्रेजेंटेशन, तो इस पे जाते हैं। तो प्रेजेंटेशन पे हमने क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए show progress bar, show progress bar पे कुछ नहीं करना है। सफल क्वेश्चन आप कर सकते हैं कि जिससे कि अगर दो बच्चे एक साथ बैठे हुए हैं, दो बच्चे एक साथ अगर बैठे हुए हैं तो वो दोनों के पास रैंडम क्वेश्चन आएंगे। तो ये अच्छा है कि आप सफल क्वेश्चन पे कर दीजिए क्लिक, तो क्वेश्चन सफल हो जाएंगे। शो लिंक टू सबमिट इस पे ऑटोमेटिकली नहीं होगा क्योंकि आपने सिंगल टाइम के लिए किया हुआ है, तो कुछ नहीं करना है। कंफर्मेशन मैसेज आप कुछ भी डाल सकते हैं, जैसे इसमें ऑलरेडी लिखा हुआ है your response has been recorded, मतलब जब कोई सबमिट करेगा बच्चा अपना क्वेश्चन तो यहाँ पे आ, क्या उसको मैसेज पहुँचना चाहिए, तो मैं यही लिख सकता हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ, कुछ भी लिख सकते हैं, congratulations, congratulations your test is completed, कुछ भी आप लिख सकते हैं यहाँ पे, टेस्ट इज कंप्लीटेड, तो मैंने ये लिख दिया यहाँ पे, ये हो गया। अब यहाँ पे देखिए, इसके बाद अब ये प्रेजेंटेशन वाला पार्ट हो गया। अब मेन आना है क्विज वाले पार्ट पे, चूँकि हम टेस्ट डिज़ाइन कर रहे हैं तो क्विज वाले पार्ट पे अब हम क्विज पे क्लिक करते हैं। क्विज पे क्लिक करते हैं तो सबसे पहले ध्यान रखना, जब भी हम टेस्ट पेपर डिज़ाइन करें तो make this as a quiz, ये जो लिखा हुआ है इसको इस, इसको हमें स्लाइड करना है, तो ये हमने स्लाइड कर दिया। क्लिक भर करोगे तो स्लाइड हो जाएगा। अब इसके बाद देखिए ज़रा, क्विज ऑप्शंस में आपको दिखेगा immediately after each submission release grade, मतलब उस बच्चे को तुरंत के तुरंत उसके ग्रेड मिल जाए, पहला काम। दूसरा ये हो सकता है लेटर आफ्टर मैनुअल रिव्यू, ये आप पे डिपेंड करता है। अगर आप ऐसा कोई टेस्ट डिज़ाइन कर रहे हो जिसमें आप सिर्फ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दे रहे हो तो सीधा-सीधा उसको इमीडिएटली आप रिस्पॉन्स दिखा दीजिए। अगर आप दे रहे हो कोई कन्वेंशनल टाइप का जिसमें उसे टाइप भी करना है, तो कन्वेंशनल में क्या होता है, आप पहले से अगर आंसर दोगे तो एक स्पेस या कुछ गलती भी होगी तो वो मिस्टेक बता के और उसको ज़ीरो मार्क्स दे देगा। तो कन्वेंशनल क्वेश्चन को हमेशा रिव्यू के लिए रखा जाता है कि टीचर जो है वो बाद में रिव्यू करे, उसके बाद मैनुअली मार्क्स दे। तो अगर आप कन्वेंशनल पेपर ले रहे हो तो इस पर क्लिक कीजिएगा, किस पे, लेटर वाले पे, और अगर आप सिर्फ ऑब्जेक्टिव ले रहे हो तो इमीडिएटली। लेकिन अगर आपने गलती से कन्वेंशनल में भी कन्वेंशनल पेपर ले रहे थे और क्लिक कर दिया इमीडिएटली पे, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब बच्चा टेस्ट देगा तो उसके जितने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के आंसर होंगे उसके मार्क्स उसे मिल जाएंगे, और जो कन्वेंशनल क्वेश्चन के मार्क्स होंगे वो उसके पेंडिंग रहेंगे। तो पेंडिंग रहेंगे तो जब टीचर उसे रिव्यू कर लेगा, टीचर उसे पढ़ लेगा, तो उसमें टीचर जितने मार्क्स देगा वो मार्क्स उसे कुछ टाइम के बाद दिखने लगेंगे। तो यही सही है, आपको इसी पे क्लिक करना है, इमीडिएटली आफ्टर ईच सबमिशन, इसी पे क्लिक रहने दीजिए। इसके बाद रिस्पोंडेंट can see, तो ये ठीक है, मिस्ड क्वेश्चन उसे दिखाई देने चाहिए कि उसके कितने क्वेश्चन गलत हुए हैं, करेक्ट आंसर कितने हैं और पॉइंट वैल्यूज मतलब कितने मार्क्स उसे मिले हुए हैं, ये उसे दिखना चाहिए। तो ये सभी पे आपको टिक करके रखना है। तो ये हो गया हमारा सेटिंग। सबसे पहला काम था हमारा सेटिंग का। अभी हमने टेस्ट डिज़ाइन करने के लिए सेटिंग कर ली और हमें सेव पे क्लिक कर देना है। देखिए ये सेव लिखा हुआ है, तो इसके बाद हमने सेव पे क्लिक कर दिया। अब हमारा टेस्ट बनने के लिए तैयार हो गया। टेस्ट में सबसे पहले देखिए ये लिखा हुआ है you untitled form, तो इसमें कोई भी हम नाम ले देते लिख देते हैं, लेट हम लिख देते हैं कि यहाँ पे टेस्ट लिख देते हैं और टेस्ट वन लिख देते हैं। आप चाहो तो कोई सब्जेक्ट का नाम लिख सकते हो, तो ये हमारा टेस्ट वन हो गया। यहाँ आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन भी लिख सकते हो, लेकिन हम डिस्क्रिप्शन अभी कुछ नहीं लिख रहे हैं क्योंकि आपको जल्दी जल्दी हमें फॉर्म डिज़ाइन करना बताना है कैसे क्वेश्चन पेपर डिज़ाइन करें। ईमेल एड्रेस ये चूँकि इसलिए आया है क्योंकि हमने वहाँ पे करके रखा था, सेटिंग में अभी गए थे कि कंपलसरी है साइन इन करना, इसलिए और बच्चे को कंपलसरी होगा अपना ईमेल एड्रेस इसमें फिल करना, जिससे कि हमें पता चले कौन से बच्चे ने टेस्ट दिया हुआ है और वो एक ही बार दे पाए। अब यहाँ पे देखिए ज़रा यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है अनटाइटल्ड क्वेश्चन, तो इसको हमें इस क्वेश्चन को टाइटल करना है, मतलब हमें क्वेश्चन लिखना है। तो अब क्वेश्चन के टाइप देखिएगा आप, क्वेश्चन के आपको ये टाइप दिखेंगे। यहाँ पे देखिए ये लिखा हुआ है मल्टीपल चॉइस। आप इसमें देखिए, इस पे जब क्लिक करेंगे इस मल्टीपल चॉइस वाले ऑप्शन पे, तो इसमें देखिए कितने टाइप के आपको क्वेश्चंस दिखेंगे। मल्टीपल चॉइस पे जब हम क्लिक करते हैं तो हमें देखिए short answer, paragraph, multiple choice, check box और ड्रॉप डाउन। यहाँ पे जो शॉर्ट आंसर होगा वो छोटे क्वेश्चंस, जैसे कि मान लीजिए what is rectifier, तो उसको शॉर्ट आंसर में रखिए। पैराग्राफ वाले में कोई लॉन्ग क्वेश्चन है तो उसको पैराग्राफ में रखिए। मल्टीपल चॉइस मतलब चार में से कोई एक ऑप्शन सही है, चारों ऑप्शन उसे क्लियरली दिखेंगे, चार में से एक पे टिक करना है। चेक बॉक्स वाला ऐसा होता है कि जिसमें मल्टीपल आंसर सही हो, मान लीजिए चार ऑप्शन आपने दिए, चार में से दो आंसर, दो या तीन ऑप्शन सही हो सकते हैं, तो चेक बॉक्स तो नॉर्मली इस चेक बॉक्स को आपको इग्नोर करके चलना है, इसका यूज़ नहीं करना, क्योंकि हम जो भी टेस्ट लेंगे उसमें या तो एक आंसर सही होगा या फिर हम पैराग्राफ वाले क्वेश्चन देंगे कन्वेंशनल, तो चेक बॉक्स वाला यूज़ नहीं करना है। इसके बाद यहाँ पे आप जो देख रहे हो नीचे ड्रॉप डाउन, ये भी यूज़फुल होता है। ड्रॉप डाउन और मल्टीपल चॉइस लगभग एक जैसे होते हैं, बस मल्टीपल चॉइस में चारों के चारों एक साथ आपको ऑप्शन दिखाई देंगे। ड्रॉप डाउन में क्या होगा, जब आप उस पर क्लिक करोगे और स्क्रॉल करोगे तो चार ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। तो मैं यहाँ पे हर टाइप का क्वेश्चन एक एक दे देता हूँ और फिर आप देखिएगा कैसे क्वेश्चन डिजाइन करना है। तो सबसे पहले हम शॉर्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। शॉर्ट क्वेश्चन में हमें क्या करना है, यहाँ पे मान लीजिए हमने पहला शॉर्ट क्वेश्चन ले लिया, what is rectifier, what is rectifier, what is rectifier. और यहाँ पे हमने एक और इंस्ट्रक्शन दे दिया कि राइट इन शॉर्ट, मतलब एक शॉर्ट नोट लिखना है आपको सिर्फ, राइट शॉर्ट नोट, ठीक है, राइट अ शॉर्ट नोट, और यहाँ पे इसे बंद कर दिया। तो ये एक क्वेश्चन हो गया शॉर्ट आंसर वाला। अब यहाँ पे ज़रा देखिए, ये रिक्वायर्ड वाला एक ऑप्शन है। अगर आपका कोई कंपलसरी क्वेश्चन है कि वो करना ही पड़ेगा बच्चे को, उसके वो किए बिना आगे नहीं बढ़ सकता, तो इसको आप क्लिक कर दीजिए इसको, तो स्क्रॉल हो जाएगा। तो उसमें क्या होगा, बच्चा जब तक इस क्वेश्चन का आंसर नहीं देगा तो वो बिना इस क्वेश्चन का आंसर दिए पेपर को सबमिट नहीं कर पाएगा। तो अब चूँकि नॉर्मली अपन को ऐसा करना ही नहीं होता है, कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं होता है कि वो करना ही पड़ेगा, नहीं करेगा तो उसके मार्क्स कट जाएंगे, तो इसको रिक्वायर्ड फील्ड को हटा दीजिए। ये तब काम आता है जब जैसे हम अटेंडेंस फिल करा रहे हों बच्चे से, तो उसका रोल नंबर कंपलसरी होता है, तो जब रोल नंबर डिज़ाइन करेंगे तो इस रिक्वायर्ड फील्ड को क्लिक कर देंगे कि बिना रोल नंबर वो सबमिट किए आगे ना बढ़ पाए, तो ये हमें ध्यान रखना है। इसके बाद यहाँ पे ज़रा देखिए, तो ये वाले को हमें स्लाइड नहीं करना है, ये वाले को स्लाइड बाद में करेंगे, अभी क्वेश्चन पेपर सेट करते समय इसका कोई काम नहीं है। इसके बाद देखिए ये लिखा हुआ है आंसर की और यहीं पे लिखा हुआ है ज़ीरो पॉइंट, तो इस पर ज़रूर क्लिक करके हमें इसका आंसर लिख देना है। जो भी हमें इसका आंसर एक्सपेक्टेड है और कितने नंबर का है वो भी हम यहाँ पे लिख सकते हैं। तो जैसे कि हम यहाँ पे गए, ये आंसर में गए और यहाँ पे देखिए जैसे हमने लिख दिया कि ये थ्री मार्क्स का है तो थ्री पॉइंट हो गए इसके। और इसके बाद यहाँ पे हम आंसर भी ऐड कर सकते हैं। तो चूँकि हमने इस क्वेश्चन का आंसर ऑलरेडी लिख के रखा है, शॉर्ट आंसर सिर्फ, तो उसे हम कॉपी कर लेते हैं कि rectifier is an electrical device that convert AC into pulsating DC. हालांकि रेक्टिफायर को हम और डिटेल में लिख सकते हैं, लेकिन हमने शॉर्ट क्वेश्चन बनाया है ये, तो इतना ही हम यहाँ पे क्या कर देते हैं, कॉपी कर देते हैं। तो ये करेक्ट आंसर में यहाँ पे हम कॉपी कर देते हैं, ऐड अ करेक्ट आंसर। तो यहाँ पे हमने क्या किया है, करेक्ट आंसर में कॉपी कर दिया है। इसको फोटो को हम इधर ले आते हैं और पेस्ट कर दिया। तो ये हमने आंसर पेस्ट कर दिया। यहाँ ध्यान रखिएगा, मार्क ऑल आंसर्स इनकरेक्ट, इस पे अगर आप टिक कर दोगे तो क्या होगा, जो हमने आंसर लिखा है अगर उससे थोड़ा भी इधर उधर बच्चे ने आंसर दिया तो उसके मार्क्स ज़ीरो हो जाएंगे। तो इसलिए इस पे टिक नहीं करना। इस पे टिक करने का मतलब है कि जो हमने आंसर दिया है उसके अलावा कुछ भी बच्चा देगा तो उसको ज़ीरो मार्क्स मिलेंगे। तो इस पे टिक नहीं करोगे अगर आप, तो उसके मार्क्स इस क्वेश्चन के लिए रिव्यू पे रखेंगे। जब आप चेक कर लोगे तो आप अपने हिसाब से इस क्वेश्चन के मार्क्स दे सकते हो। तो इसको आपको अनटिक रखना है, मतलब टिक नहीं करना है इस पॉइंट को। और कोई फीडबैक देना चाहो तो ये ऐड फीडबैक जो लिखा हुआ है यहाँ पे, ऐड फीडबैक पे क्लिक कर सकते हो। तो अभी कोई फीडबैक देने की ज़रूरत नहीं है, बस अब हमें क्या करना है, डन पे क्लिक कर देना है। तो ये हमारा जो क्वेश्चन है वो हमारा क्वेश्चन एक कंप्लीट हो चुका है। इसमें हमने सिर्फ क्या किया है, इसमें हमने किया है कि एक तो क्वेश्चन लिखा और उसका आंसर दे दिया, और देखिए यहाँ पे कितने नंबर का है वो लिख दिया। और इसके बाद हम अब करने जा रहे हैं डन। तो डन जब हम करेंगे तो ये एक क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो चुका है। कितने नंबर का, तीन नंबर का। अब हम यहीं पे देखिए ये करेक्ट आंसर हमें दिख रहा है, लेकिन ये हमें दिख रहा है, ये वहाँ पे बच्चों को नहीं दिखेगा। बच्चों को क्यों नहीं दिखेगा, क्योंकि अभी हम टेस्ट डिज़ाइन कर रहे हैं तो बच्चों को ये नहीं दिखेगा। अब हमें चलना है सेकंड क्वेश्चन डिज़ाइन करने के लिए। तो सेकंड क्वेश्चन डिज़ाइन करने के लिए देखिए ये जो प्लस साइन है इस पर आप क्लिक कर दीजिए। प्लस साइन पे जब हम क्लिक करेंगे तो अब हम करते हैं तो फिर से हमारे पास वही ऑप्शन आ गया, किस टाइप का क्वेश्चन है। तो अभी देखिए ये जो मल्टीपल चॉइस आपको लिखा दिखाई दे रहा है, इसी पे फिर से हम क्लिक करते हैं। तो इस पे हमने फिर से क्लिक किया। अब हमने देखिए शॉर्ट आंसर एक ले चुके हैं, शॉर्ट क्वेश्चन। अब हम पैराग्राफ क्वेश्चन लेते हैं। अब पैराग्राफ क्वेश्चन में हम यहाँ पे रखते हैं कि explain, explain Deterministic and non deterministic signal, non deterministic signals. ये हमारा हो गया एक लॉन्ग क्वेश्चन हो गया, पैराग्राफ क्वेश्चन हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे हमें लॉन्ग आंसर देना है, तो जब आंसर देना है तो देखिए यहाँ पे ये आंसर की और पॉइंट वाले पे, ये आंसर की वाले पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे हम मार्क्स भी डिसाइड कर सकते हैं और आंसर भी दे सकते हैं। बस ध्यान रखना ये रिक्वायर्ड पे को स्लाइड नहीं करना है, अदरवाइज आपका क्या हो जाएगा, ये जो क्वेश्चन है वो कंपलसरी हो जाएगा बच्चे का, तो वो इसके आंसर दिए बिना आगे नहीं बढ़ पाएगा। तो अब हम क्या करते हैं, इस आंसर की पे क्लिक किया और इसका आंसर हमने ऑलरेडी लिख के रखा हुआ है, जिससे ज़्यादा टाइम ना लगे। तो इस आंसर को हमने क्या किया, कॉपी कर लेते हैं। इस आंसर को कॉपी कर लिया हमने इस आंसर को, और इसको अब हम पेस्ट कर देते हैं। तो ये लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पे ये लिखा हुआ है ऐड आंसर फीडबैक, और यहीं पे देखिए ये लिखा हुआ है, एक मिनट, ये हमने आंसर पे क्लिक किया हुआ था, आंसर की पे, और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है ऐड आंसर फीडबैक। तो ये ऐड आंसर फीडबैक पे गए हम और एंटर फीडबैक में पेस्ट कर दिया हमने और सेव कर दिया। कितने नंबर का है यहाँ पे देखिए, ये जो पॉइंट पूछ रहा है कितने पॉइंट का, तो यहाँ पे हम जाके क्लिक करते हैं और लेट हमने लिख दिया कि ये टेन मार्क्स का क्वेश्चन है। तो ये हमारे मार्क्स हो गए और इसको अगेन फिर हमें क्या कर देना है, सेव कर देना है इस क्वेश्चन को। तो देखिए ये जो डन लिखा हुआ है, इस डन पे हमें क्लिक कर देना है। तो ये हमने डन पे क्लिक किया तो ये हमारा दूसरा क्वेश्चन भी सेव हो गया ऑटोमेटिकली। तो ये दूसरा क्वेश्चन पैराग्राफ में आ गया। अब यहाँ पे नहीं दिखाई देगा, देखिए ये टेन मार्क्स का क्वेश्चन दिख रहा है, इसका आंसर हम ऑलरेडी अंदर दे चुके हैं, वो हमें दिखाई देगा, स्टूडेंट को दिखाई नहीं देगा। और ये हमारा जो एक और क्वेश्चन हमने पहले बनाया था, what is rectifier, इसमें डबल डब्ल्यू हो गया है तो हम ये हटा देते हैं। तो अब ये दो क्वेश्चन हो गए हमारे, एक तीन नंबर का हो गया, एक दस नंबर का। आप अपने हिसाब से कितने भी मार्क्स के क्वेश्चन दे, दे सकते हैं। एक और क्वेश्चन हम यहीं पे करते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप का। तो ये देखिए फिर से ये जो प्लस बना हुआ है, ये प्लस बना हुआ है, इस प्लस पे हमें क्लिक करना है। तो ये हमने प्लस पे क्लिक किया और ये तीसरा क्वेश्चन हो गया। अब तीसरा क्वेश्चन हम यहाँ पे दे देते हैं, तीसरा क्वेश्चन हम यहाँ पे देते हैं कि which diode, which diode can be used as, can be used in oscillator, oscillator, ठीक है। और इसको देखिए यहाँ पे ये जो मल्टीपल चॉइस लिखा हुआ है, इस क्वेश्चन को हम मल्टीपल चॉइस ही रह-, रखते हैं। तो मल्टीपल चॉइस में पहला ऑप्शन हम लिखते हैं जेनर डायोड, ठीक। दूसरा ऑप्शन हम यहीं पे रखते हैं टनल डायोड। तीसरा ऑप्शन हम लिखते हैं यहाँ पे वेरेक्टर डायोड, और चौथा ऑप्शन यहाँ पे हम लिखते हैं शॉटकी, शॉटकी डायोड, ठीक है। तो ये हमने चार ऑप्शन लिख दिए। और अगेन अगर यहाँ पे कोई स्पेलिंग में मिस्टेक हो तो सुधार लीजिएगा, स्पेलिंग ज़रूर सुधार लीजिएगा। I think Schottky में ये ठीक है। अब हमें क्या करना है, अगेन हमें ये जो आंसर की और पॉइंट है इनको फिर से चेंज करना है। तो आंसर की पे क्लिक किया हमने और हमें पता है कि इनमें से कौन सा डायोड है, हमारा टनल डायोड है जो ऑसिलेटर की तरह जिस, जिसका यूज़ हम ऑसिलेटर में करते हैं, हाई फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर में। और अगर इसमें हम चाहें तो ऐड आंसर फीडबैक कुछ हम इसकी थ्योरी भी देना चाहें तो हम यहाँ पे क्लिक करके जैसे प्रीवियस क्वेश्चंस में हमने किया था वो कर सकते हैं। तो चूँकि ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है तो एक तो आंसर तो हमने क्लिक कर ही दिया है और थ्योरी पे भी हम टिक कर सकते हैं। एक और चीज़ यहाँ पे ध्यान देना है कितने नंबर का है ये क्वेश्चन, तो मान लीजिए हम इसको दो नंबर का कर देते हैं क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। और इसके बाद तो ये ध्यान दीजिएगा हमने दो नंबर का कैसे किया है, ये हम पॉइंट पे जाके जो ज़ीरो लिखा था उसको हमने टू में कन्वर्ट कर दिया। और इसके बाद अब हम फिर से इस क्वेश्चन को डन कर रहे हैं। अगर आप चाहो तो इसमें आंसर में फीडबैक भी दे सकते हो कि मतलब आपके अकॉर्डिंग क्यों टनल डायोड ऑसिलेटर की तरह उसकी कुछ डिटेल आप देना चाहो, चाहते हो तो दे सकते हो। तो हमने ये कर दिया डन। अब हमने बताया था कि एक और होता है इसमें मल्टीपल चॉइस की तरह ही एक और ऑप्शन होता है, तो वो एक क्वेश्चन और ले लेते हैं हम। तो अगेन फिर इस प्लस पे क्लिक करेंगे, तो ये हमने किया प्लस पे क्लिक और एक और क्वेश्चन ले लेते हैं और हम यहाँ पे लिखते हैं एक और question, application of Zener diode.
is. और यहाँ पे देखिए अब अगेन ये जो मल्टीपल चॉइस है इसी पे फिर हम क्लिक करेंगे और क्लिक करेंगे तो हमने बोला था आपसे कि आपको ये चेक बॉक्स वाला यूज़ नहीं करना है, आपको करना है यहाँ ड्रॉप डाउन वाला। तो मल्टीपल चॉइस ले लो या ड्रॉप डाउन ले लो, एक ही है, सिमिलर रहता है। तो ड्रॉप डाउन और मल्टीपल चॉइस में बस इतना अंतर है कि मल्टीपल चॉइस में चारों ऑप्शन एक, एक बार में दिखेंगे, ड्रॉप डाउन में जब आप उस पर क्लिक करेंगे तब चारों ऑप्शन स्क्रॉल करने पे दिखाई देंगे, दोनों में से कोई भी। तो हम एक करके बता देते हैं आपको। तो यहाँ पे हम ड्रॉप डाउन पे क्लिक किया हमने और ऑप्शन ले लेते हैं हम यहाँ पे। लेट हमने जेनर डायोड का एप्लीकेशन में लिखा हमने, एक तो लिख दिया ऑसिलेटर जो कि हमें पता है ये गलत आंसर है। दूसरा हमने यहाँ पे लिख दिया वोल्टेज रेगुलेटर जो कि हमें पता है, जिन लोगों को पता होगा ये आंसर सही है। तीसरा आंसर हम यहाँ पे ले लेते हैं हाई फ्रीक्वेंसी, हाई फ्रीक्वेंसी, एक minute, high frequency switching, high frequency switching ले लिया तीसरा हमने। और चौथा हम ले लेते हैं ट्यूनर, ट्यूनर में भी एप्लीकेशन होता है, ये वैरेक्टर डायोड का होता है। अब हमें चेक करना है, इसका आंसर भी डिसाइड करना है। तो आंसर देखिए, ये आंसर की पे जाके क्लिक कीजिए, इस पे क्लिक किया। सबसे पहले तो हमें क्या करना है, कितने नंबर का है ये कर सकते हैं, चाहे पहले कर लो चाहे बाद में। तो कितने नंबर का है इस क्वेश्चन को मान लीजिए हमने वही दो नंबर का डिसाइड किया। और इसके बाद देखिए इन चार ऑप्शन में से जो भी आंसर सही है उस पर आप क्लिक कर दीजिए। तो हमारे हिसाब से जेनर डायोड जो है वो वोल्टेज रेगुलेटर की तरह यूज़ होता है, तो ये इस पर हम सिर्फ क्लिक भर करेंगे तो अपने आप करेक्ट आंसर पे टिक हो जाएगा। अगर आप इसका कोई डिस्क्रिप्शन ऐड करना चाहते हो तो ये ऐड आंसर फीडबैक पे क्लिक करके कोई भी डिस्क्रिप्शन दे दीजिए, अदरवाइज सीधा इस डन पे क्लिक कीजिए तो ये आंसर हो गया आपका फाइनल। तो ये हमने डन पे क्लिक किया, अब हमारा ये वाला क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। अब हमारे पास इतने सारे क्वेश्चंस हो चुके हैं। इन क्वेश्चंस के साथ साथ आप एक और ऑप्शन चाहो तो ऐड कर दो कि बच्चा जब ये सेंड करे तो उसका नाम या रोल नंबर आप ले सकते हो बच्चे से। तो जैसे इसी पे फिर से हम प्लस पे क्लिक करते हैं, ये हम देखिए फिर से प्लस पे क्लिक करेंगे तो ये हमने प्लस पे क्लिक किया और यहाँ पे आपने ले लिया name of the student, name of the student. अब ये चूँकि शॉर्ट आंसर है तो देखिए वो ऑटोमेटिकली उसने शॉर्ट आंसर पे ले लिया, ये ले लिया। अदरवाइज़ आपको क्लिक करके शॉर्ट आंसर देना था। तो ये चूँकि रिक्वायर्ड है, कंपलसरी है, इसलिए ये जो रिक्वायर्ड फील्ड है इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो अब ये रिक्वायर्ड हो गया और इसके कोई मार्क्स नहीं है, इसलिए देखिए ये आंसर पे जाके कोई आपको पॉइंट नहीं देना है, ये कोई क्वेश्चन नहीं है, ये कंपलसरी है, उसको बताना चाहिए बच्चे को कौन है स्टूडेंट जो कि ये दे रहा है। आप चाहें, ये चूँकि हम लास्ट में बता रहे हैं, आप चाहें तो इसको ऊपर स्क्रॉल भी किया जा सकता है, तो अभी हम बताएंगे कैसे इसको ऊपर ले जाएं। देखिए इसको नीचे ले गए, ये जो चिन्ह दिख रहे हैं इस पे आप फिंगर रख के ऊपर की तरफ ले जाएंगे तो ये आपका जो क्वेश्चन है ये सबसे ऊपर पहुंच जाएगा। तो देखिए हमने ये प्रेस किया, इसको ये प्रेस किया और इसको हम सबसे ऊपर ले जाएंगे। बस ये ईमेल एड्रेस से ऊपर नहीं पहुंच पाएगा क्योंकि वो कंपलसरी है। तो ये हमारा सबसे ऊपर पहुंच गया, उसका क्या नेम ऑफ the student, देखिए ये आ गया नेम ऑफ the student. अब आपको यहीं पे एक और चीज़ लिख सकते हैं, यहीं पे roll number of the student. तो ये देखिए आपका इसी पे प्लस पे फिर क्लिक कर दीजिए और यहीं पे एक और दे दीजिए रोल नंबर या एनरोलमेंट नंबर, जो भी आपका हो। तो ये भी अगेन शॉर्ट आंसर में हो चुका है। यहाँ पे देखिए आपको कुछ नंबर्स दिखाई देंगे, तो ये कि रोल नंबर में आप इसको रिमूव कर दीजिए। उससे क्या होगा, बच्चे को जो भी लिखना होगा गलत रोल नंबर तो वो लिखेगा नहीं, क्योंकि रोल नंबर जो है उसमें नंबर्स और लेटर्स दोनों मिक्स होते हैं। तो ये जो नंबर्स वाला पार्ट है उसको हम हटा सकते हैं। तो ये रिमूव पे क्लिक करेंगे तो सिर्फ शो टेक्स्ट आंसर टेक्स्ट, उसमें रोल नंबर अपने आप बच्चा फिल कर देगा। लेकिन अगेन इसको भी हमें कंपलसरी करना है, तो इसलिए रिक्वायर्ड फील्ड जो है हमारा, ये रिक्वायर्ड फील्ड, इस पे हमें क्लिक कर देना। ये कर दिया। अब अगर आप चाहे इसको भी, इसमें कोई आंसर नहीं देना है, ना ही कोई मार्क्स रखना है। अगर आप चाहते हैं कि बच्चे को हमें क्या और करना है, देखिए अब ये रोल नंबर आपका ऊपर ही आ गया क्योंकि यहीं पे हमने इसके ऊपर ही क्लिक किया था, अदरवाइज़ आप स्क्रॉल कर देते। अब अगर आप चाहते हैं बच्चे का रोल नंबर लेना तो आप बच्चे का रोल नंबर भी ले सकते हो। यहाँ पे आप फिर से प्लस पे क्लिक कर दीजिए और, अ, सॉरी रोल नंबर तो ले लिया। अगर मोबाइल नंबर आप चाहते हैं बच्चे का लेना तो मोबाइल नंबर पे क्लिक कर दीजिए। तो मोबाइल नंबर जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए ऑटोमेटिकली वो शॉर्ट आंसर ले लेगा, नहीं लेगा अगर तो आप उसे सेलेक्ट कर दीजिए, चेंज कर दीजिए। ये आप चाहो तो इस पार्ट को रिमूव कर सकते हो जिससे कि मोबाइल नंबर के लिए वो फ्री हो जाए, या फिर सबसे बढ़िया है कि ये वाला जो पहला पार्ट है उसको नंबर में ही रहने दीजिए। दूसरा वाला जो पार्ट है तो देखिए बिटवीन, आप बिटवीन पे चाहो तो क्लिक कर दीजिए, क्योंकि आपको पता है कि इंडिया में अभी जो नंबर्स हैं वो सिक्स की सीरीज़ से लेके और नाइन की सीरीज़ तक चलते हैं। तो आप चाहो तो दो नंबर के बीच में आप इसमें रख दीजिए कि सिक्स और nine times zero, one two three four five six seven eight nine. तो ये मैंने सिक्स और नाइन टाइम्स ज़ीरो लिखा और यहाँ पे टेन टाइम्स नाइन लिख देता हूँ, one two three four five six seven eight nine ten. इससे होगा क्या कि कोई भी नंबर होगा वो सिक्स से स्टार्ट होगा या सेवन से या एट से या नाइन से, और उस टेन डिजिट का नंबर होगा। तो इसके अलावा अगर कोई बच्चा कुछ गलत नंबर डालता है तो उसे एक एरर मैसेज दे दूंगा। तो यहाँ पे देखिए आप एरर मैसेज दे सकते हो। तो जैसे कि मैं कोई भी एरर मैसेज दे सकता हूँ कि अगर वो गलत नंबर डालेगा तो एंटर टेन डिजिट Ten digit mobile number, mobile number ये मैंने लिख दिया। तो ये उसे मैसेज जाएगा जब भी वो गलत देगा। इसमें भी कोई हमें मार्क्स देना नहीं है तो मार्क्स हमने नहीं दिए हैं। कंपलसरी करना ही था तो ये रिक्वायर्ड फील्ड हमने कंपलसरी करके रखा हुआ है, पहले ही मैंने कर दिया था, ठीक है। तो ये हो गया, ये मोबाइल नंबर हो गया आपका शॉर्ट आंसर में। और इसके बाद अब आपको क्या करना है देखिएगा, इसके बाद अब हमें करना है, देखिए ये रिस्पॉन्स जो लिखा हुआ है इस रिस्पॉन्स पे क्लिक कीजिए। रिस्पॉन्स पे क्लिक किया तो यहाँ पे ये जो चिन्ह बना हुआ है ये एक्सेप्टिंग रिस्पॉन्स, इसको स्लाइड ही रहने दीजिए। ये ये बताता है कि आपका रिस्पॉन्स, आप बच्चे का रिस्पॉन्स एक्सेप्ट कर रहे हैं। जैसे ही इसको अनस्लाइड कर दोगे आप तो आप उसका रिस्पॉन्स एक्सेप्ट नहीं करोगे, that means वो भेजेगा भी तो भी उसको सेंड नहीं होगा उस क्वेश्चन का आंसर। तो ये आपको क्या करना है, जैसे मान लीजिए आपने 12 बजे से 3 बजे तक टेस्ट को ओपन रखा तो उतने बजे तक इसको एक्सेप्टिंग रिस्पॉन्स पे क्लिक करके रखिए, और जैसे ही 3 बज जाते हैं आप इस पर फिर से इस पर क्लिक करके और अनसेलेक्ट कर दीजिए, तो ये not accepting response होगा। 3 बजे के बाद अगर कोई बच्चा अपना रिस्पॉन्स देना चाहता है तो वो रिस्पॉन्स नहीं दे पाएगा, तो अभी सेलेक्ट करके रखना है। तो ये काम हो गया। इसके बाद देखिए ये 3 बबल ऊपर वाले, ध्यान रखना ये वाले बबल, ये वाले बबल नहीं, अभी मैं बात कर रहा हूँ किनकी, ये ऊपर वाले जो इस अकाउंट, आपके अकाउंट आईडी के पास में है, उन पे क्लिक करना है। इन बबल पे आपको, इन बबल पे क्लिक करना है। तो इन बबल पे मैंने क्लिक किया, स्क्रॉल किया, मिलेगा गेट प्री फिल्ड लिंक। तो इस गेट प्री फिल्ड लिंक पे क्लिक करोगे, स्क्रॉल करोगे नीचे की तरफ तो आपको ये गेट लिंक मिलेगा लिखा, देखिए ये लिखा है गेट लिंक। इस गेट लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको लिंक मिल जाएगी और ये लिखा हुआ है कॉपी लिंक, तो आप कॉपी कर लीजिए लिंक को, आपकी लिंक हो गई कॉपी। और इसको मैं व्हाट्सएप पे शेयर कर देता हूँ कहीं पे भी, तो मैं इसको व्हाट्सएप पे करता हूँ शेयर, ये अपने पास शेयर कर देता हूँ। मतलब ये मान के चलिए कि आपने बच्चों के पास इसको शेयर कर दिया। तो जब बच्चों के पास ये लिंक पहुँच जाएगी, अब बच्चे इस लिंक पे जब क्लिक करेंगे तो वो as a user, as a student जाएंगे। आपने जो डिज़ाइन किया है वो एज अ टीचर। तो अब मैं यहाँ पे चूँकि ऑलरेडी दूसरी ब्राउज़र पे खोलूँगा तो वहाँ पे मैं दूसरी आईडी से लॉगिन करके रखा हुआ है मैंने, तो इस पे जब क्लिक करूँगा तो मैं एज अ स्टूडेंट ही रहूँगा क्योंकि वो आईडी कुछ और थी, ये आईडी कुछ और है। तो मैं इस लिंक पे क्लिक कर रहा हूँ। तो मैंने लिंक पे क्लिक किया और जैसे ही मैंने लिंक पे क्लिक किया, देखिए यहाँ पे फिर से वही टेस्ट आ गया।
इसमें ईमेल आईडी डालना है तो मैं कुछ भी X Y Z at the rate of Gmail dot com डाल देता हूँ। अब यहाँ पे चूँकि हमने रैंडम क्वेश्चन सेलेक्ट करके वहाँ रैंडम का ऑप्शन रखा हुआ था तो रैंडमली कोई भी क्वेश्चन आएगा। जैसे पहले आया एप्लीकेशन ऑफ जेनर डायोड, आपको याद होगा ये ड्रॉप डाउन वाला क्वेश्चन था। तो यहाँ पे देखिए ये जो चूज़ लिखा हुआ दिखाई दे रहा है इस पर हमें सेलेक्ट करना है। किया सेलेक्ट हमने तो देखिए ये जो चार ऑप्शन थे वो ऑप्शन आ गए हमारे। तो एप्लीकेशन ऑफ जेनर डायोड हमें पता है कि इसमें होता है वोल्टेज रेगुलेटर में, तो हम वोल्टेज रेगुलेटर पे कर देते हैं क्लिक। आप चाहो तो अगर कोई बच्चा रॉन्ग आंसर भी दे सकता है तो एक आध आंसर यहाँ पे हम रॉन्ग कर देंगे, जिससे हमें पता चलेगा कि उसके मार्क्स कैसे कटे हैं। इसके बाद बाद which diode can be used in oscillator, ये आंसर हम गलत दे देते हैं जान के। देखिए वैसे तो हमें पता है कि टनल डायोड को यूज़ करते हैं ऑसिलेटर की तरह, हाई फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर की तरह, लेकिन हम यहाँ पे रॉन्ग आंसर टिक कर देते हैं, जिससे हमें वहाँ पे आंसर में पता चलेगा कि उसके मार्क्स कैसे कटे। मान लीजिए हमने जेनर पे टिक कर दिया, ठीक है। आप चाहो तो यहाँ पे देखिए अपने रिस्पॉन्स को क्लियर भी कर सकते हो। जब क्लियर रिस्पॉन्स पे क्लिक करोगे तो जो भी आपने ये टिक किया है वो अपने आप हट जाएगा। देखिए मैं बता दूँ, ये क्लिक किया तो ये हट गया, और दोबारा टिक कर दोगे तो दोबारा हो जाएगा। इसके बाद नेम ऑफ the student, ये रैंडम आ रहे हैं क्योंकि क्वेश्चन, तो नेम मैं अपना डाल देता हूँ S S Yadav. What is rectifier, अब बच्चे को कुछ भी लिखना है वो अपनी लैंग्वेज में लिखेगा, तो A C to D C converter let हमने लिख दिया। ज़्यादा डिटेल में नहीं लिखा क्योंकि हर बच्चा अपने हिसाब से लिखेगा। अब यहाँ पे लिखना है explain deterministic and non deterministic signal, तो कुछ भी लिखना है तो मैं कुछ भी कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। ये वही लिंक कॉपी पेस्ट कर दी, यहाँ पे बच्चा अपना आंसर देगा, तो ये आंसर उस आंसर से मैच नहीं होगा, इसको टीचर मैनुअली चेक करेगा, क्योंकि वहाँ पे हमने क्लिक करके रखा हुआ था कि ऑटोमेटिक आंसर नहीं, ऑटोमेटिक मार्क्स नहीं दिए जाएंगे पैराग्राफ और शॉर्ट क्वेश्चन वाले आंसर में, सिर्फ जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे उनमें ऑटोमेटिकली बच्चे को मार्क्स मिल जाएंगे। इसके बाद रोल नंबर उसने बोला, तो रोल नंबर जो भी उसका हो, लेट वन टू थ्री और ई टी टू वन थ्री, ये डाल दिया बच्चे ने अपना रोल नंबर। मोबाइल नंबर की बात आती है तो मोबाइल नंबर देखिएगा, जैसे हमने बोला सेवन फाइव सिक्स, ये कुछ भी हमने नंबर डाला, देखिए वो बोल रहा है enter ten digit mobile number, क्योंकि ये टेन डिजिट मोबाइल नंबर नहीं है। तो यहाँ पे थ्री थ्री और टू, तो ये एट हो गए हैं, दो और कोई भी अंक डाल देते हैं, किसी का नंबर ना आ जाए इसलिए मैं सेवन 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 डाल के रखता हूँ। कितने number, three three six seven eight nine ten, ये हो गया टेन डिजिट डली, और उसी रेंज में डलेंगे। अभी आप फाइव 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 करोगे तो एरर देगा। ये कंप्लीट हो गया आपका टेस्ट, आपने टेस्ट किया सबमिट, ये टेस्ट हो गया आपका सबमिट। यहाँ पे ये मांग रहा है कि आप रोबोट तो नहीं हो, ये आप लोगों को पता ही है, इस टाइप के आते हैं। तो select all squares with buses, तो आप देख सकते हो इसमें बस है, इसमें बस, ये हर बार नहीं आएगा। ये ये हमने नेक्स्ट कर दिया और यहाँ पे पूछा है क्रॉस वॉक, एक दो तीन चार, इनमें क्रॉस वॉक है, वेरीफाई कर दिया। ये आपका टेस्ट हो गया सबमिट। आप चाहो तो अपना स्कोर देख सकते हो। देखिए यहाँ पे ये लिखा हुआ है व्यू स्कोर, तो आप इस पे जाओगे जैसे ही तो आपको आपका स्कोर दिखेगा। कैसे स्कोर दिखेगा आपका? देखिए यहाँ पे आपको टू मार्क्स मिले हुए हैं सेवनटीन मार्क्स में से। ऐसा क्यों, इतने कम क्यों मिले? देखिए ज़रा, ईमेल आईडी के तो कोई मार्क्स थे नहीं। एप्लीकेशन ऑफ जेनर डायोड का जो क्वेश्चन है उसमें आपको two out of two marks मिले हुए हैं। इसके बाद नीचे जब आओगे, एक क्वेश्चन का आंसर मैंने जान के गलत दिया था जिससे आपको पता चले, तो देखिए इस क्वेश्चन में आपको ज़ीरो मार्क्स मिले हुए हैं। इसके बाद नीचे जाओगे तो ये एस एस यादव, ये तो नाम लिखना था तो इसमें तो कोई क्वेश्चन नहीं था। यहाँ पे देखिए ये जो क्वेश्चन है what is rectifier, यहाँ पे marks dash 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 out of three, that means ये रिव्यू पे है। ये जब टीचर इसका मार्क्स दे देगा तो आपको रिफ्लेक्ट हो जाएंगे ये मार्क्स, तो ये रिव्यू पे है। ये सेम नीचे जाओगे explain deterministic non deterministic, ten, ten marks का क्वेश्चन था, इसमें कोई मार्क्स नहीं मिले हैं, इसलिए ये भी रिव्यू पे है डैश डैश डैश। और इसके बाद देखिए फीडबैक में आपको आंसर दिख रहा है जो टीचर ने दे के रखा था कि एक्चुअल में क्या होता है। तो फीडबैक में देखिए यहाँ पे भी देखिए ये आंसर दिख रहा है, जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो जो टीचर ने डाल के रखा होगा वो बच्चे को आंसर भी दिख जाएगा और उसके मार्क्स भी दिख जाएंगे, और जो मार्क्स नहीं दिख रहा है that means वो मार्क्स रिव्यू पे हैं। और यहाँ पे ये आपने रोल नंबर ये सब डाल के रखा है तो ये आपका कंप्लीट हो गया। अब काम फिर से टीचर का है। टीचर के पास जब ये पहुँचा तो टीचर फिर से उसी टेस्ट पे पहुँचा। टीचर जैसे ही अपने टेस्ट पे पहुंचा, देखते हैं वही टेस्ट हमारा, ये टेस्ट है हमारा। देखिए यहाँ पे एक रिस्पॉन्स आ चुका है, ये लिखा है वन रिस्पॉन्स। तो अब अब टीचर को क्या करना है, यहीं पे नीचे स्क्रॉल करना है। तो वो जो रिस्पॉन्स आया हुआ है इस रिस्पॉन्स में समरी पे अभी ना जाके आप क्वेश्चंस पे जाइए। टीचर को क्या करना है, क्वेश्चंस पे जाना है। तो क्वेश्चंस पे क्लिक किया, नीचे आया, पहला क्वेश्चन है रोल नंबर का, देखिए यहाँ पे वन ऑफ सेवन, तो इसको नेक्स्ट करते जाइए। सेकंड क्वेश्चन है नेम ऑफ the student, कोई बात नहीं, नेम भी वो देख लेगा कि कौन सा बच्चा था, पहले पे जाके रोल नंबर भी देख लेगा क्या था, दूसरे पे जाके उसका नेम देख लेगा। ये क्या करना है, इस पर क्लिक करते जाना है तो नेक्स्ट होता जाएगा। फिर से क्लिक किया तो तीसरा मोबाइल नंबर, उसका मोबाइल नंबर भी दिख जाएगा। अगेन क्लिक किया तो फोर्थ क्वेश्चन था explain deterministic and non deterministic signal. उसने देखा कि बच्चे ने कुछ इस टाइप का आंसर दिया है, ये तो मैंने जस्ट ऐसी कॉपी पेस्ट कर दिया था, बच्चे ने कुछ ना कुछ सही आंसर दिया होगा। तो टीचर ने देखा, टीचर को लगा कि ये जो आंसर दिया है ये सेटिस्फैक्ट्री ज़्यादा नहीं है, तो उसको टेन में से मान लीजिए उसको फाइव मार्क्स देना है तो उसने टेन में से फाइव मार्क्स फाइव लिख के और सेव पे क्लिक कर दिया। तो ये जब सेव पे क्लिक कर दिया तो अब इस क्वेश्चन में उसके बच्चे बच्चे को वहाँ पे फाइव मार्क्स दिखेंगे। अभी मैं चेक करके बताऊंगा दोबारा। तो ये हो गया। अब इसके बाद फिर से नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्लिक किया, पाँचवें पे, which diode can be used in oscillator. तो यहाँ ऑलरेडी देखिए ज़ीरो मार्क्स हैं। आप चाहो तो मार्क्स को एडिट भी कर सकते हो, लेकिन उसके ज़ीरो मार्क्स हैं। इसके बाद सिक्स में किया तो ये भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था, इसको ऑलरेडी उसको दो मार्क्स मिले हुए हैं। सेवन्थ क्वेश्चन किया तो ये था what is rectifier, तो उसने लिखा है सिर्फ AC to DC converter. तीन नंबर का क्वेश्चन था, आपको उतना सेटिस्फैक्ट्री नहीं लगता है, आप एक नंबर दे दीजिए उसको और सेव पे क्लिक कर दीजिए। और जैसे ही आपने सेव पे क्लिक किया आपका काम हो गया ख़त्म। अब आप आपका सेव पे क्लिक करना और आपका काम हो गया ख़त्म। अब बच्चे को फिर से, अब बच्चा जैसे ही दोबारा रिस्पॉन्स देखेगा, देखिए फिर से हम, तो बच्चा जैसे ही इस लिंक पे क्लिक करेगा दोबारा अपना रिस्पॉन्स चेक करने के लिए, तो उसे कुछ ऐसा दिखाई देगा। व्यू स्कोर पे बच्चा क्लिक करेगा, ये किया व्यू स्कोर पे क्लिक। अब देखिए उसको कितने मार्क्स देखने लगे, यहाँ पे टेन मार्क्स देखने लगे। जो पहले टू मार्क्स थे वो कितने हो गए अब टेन, सॉरी एट मार्क्स देखने लगे। जो पहले टू मार्क्स थे वो अब एट मार्क्स हो गए। स्क्रॉल करेगा बच्चा, देखिए इसमें तो टू आउट ऑफ टू पहले भी थे, और नीचे स्क्रॉल करेगा तो ये देखिए ज़ीरो आउट ऑफ टू थे, और नीचे स्क्रॉल करेगा तो देखिए ये रेक्टिफायर वाले क्वेश्चन में उसको एक नंबर मिल गया है, वन मार्क मिल गया है। और नीचे यहाँ पे क्लिक करेगा अगर, तो इसमें देखिए फाइव मार्क्स दिए थे तो ये फाइव मार्क्स दिख गए हैं। तो उसको अपना रिस्पॉन्स दिखाई दे जाएगा कि हाँ मेरे कितने मार्क्स हैं। एक और चीज़ ध्यान रखना है आपको, टीचर को, टीचर जब ये क्लिक करता है, जो मार्क्स सेट करता है, तो यहाँ ध्यान दीजिए, जैसे ये क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में उसने एक नंबर दिया हुआ है तीन में से, अगर गलती से वो इस राइट पे टिक कर देगा तो ऑटोमेटिकली उसे full out of full marks मिल जाएंगे। देखिएगा जैसे ही मैंने राइट पे क्लिक किया तो आप ये देखिए थ्री मार्क्स ऑटोमेटिकली हो गए। तो टीचर ये ध्यान दे कि अगर कन्वेंशनल क्वेश्चन है तो राइट पे टिक ना करके उसको जितना मार्क्स देना चाहता है उतने मार्क्स दे। मतलब ऐसा नहीं, हमेशा ज़रूरी नहीं है कि फुल आउट ऑफ फुल देना हो, तो वन मार्क देना है तो वन, वन पे क्लिक किया और सेव कर दिया तो उसका वन मार्क हो गया। लेकिन अगर आप राइट पे टिक कर दोगे तो उसको full out of full marks automatically हो जाएंगे। तो ये ध्यान रखना है, इसको एडिट ज़रूर करना है, वन लिख के और सेव कर दीजिए। तो ये हो गया सेव, तो ये उसको मिल चुके हैं वन मार्क। तो इस तरीके से कर सकते हैं। अब इसके बाद क्या करना है, स्टूडेंट, अब एक बार फिर से स्टूडेंट एंड पे जाते हैं, स्टूडेंट को क्या कर सकता है, वही लिंक जो स्टूडेंट को भेजी थी, स्टूडेंट उस लिंक पे कभी भी क्लिक करेगा तो एक तो स्कोर तो उसने देख ही लिया है, तो स्कोर तो देख चुका है। अब ज़रा सी प्रीवियस रिस्पॉन्सेज पे जाइए। बच्चा स्टूडेंट जब इस प्रीवियस रिस्पॉन्सेज पे जाएगा तो अगर आपने अलाउ करके रखा है, जो मैंने वहाँ पे बताया था, जैसे मैंने कि अलाउ करके रखा था, तो ये सारी डिटेल उसको दिखेगी। अभी चूँकि एक ही स्टूडेंट ने यहाँ पे रिस्पॉन्स दिया है, इसलिए एक स्टूडेंट की डिटेल दिख रही है, इसलिए हर चीज़ हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट दिखेगी। अगर एक से ज़्यादा स्टूडेंट ने यहाँ पे रिस्पॉन्स दिया होता तो सभी स्टूडेंट के रिस्पॉन्स यहाँ ग्राफ के रूप में उस स्टूडेंट को दिखाई दे जाते। तो ये स्टूडेंट के लिए इतनी सारी चीज़ें यहाँ दिखाई देंगी, मतलब उसके मार्क्स भी दिखाई दे जाएंगे और रिलेटिव कंपैरिजन भी यहाँ पे दिखाई दे जाएगा अगर बहुत सारे बच्चे यहाँ पे रिस्पॉन्स देते हैं। साथ ही साथ फिर से अब टीचर एंड पे आइए। टीचर एंड पे आते हैं तो हमने आपको बताया था कि ये जो तीन बबल हैं, इन बबल पे तो क्लिक करके हमने क्या किया था, वो लिंक को यहाँ से देखिए ये गेट प्रीफिल्ड लिंक को कॉपी करके और शेयर कर दिया था बच्चों को। अब ज़रा देखिए दूसरे तीन बबल का काम, ये जो नीचे वाले तीन बबल हैं, इन पे जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ देखिए ये आ रहा है डाउनलोड रिस्पॉन्सेज। जब इस पे क्लिक करोगे तो जितने बच्चों ने रिस्पॉन्स दिया होगा उन सारे बच्चों की सारी डिटेल एक्सेल के फॉर्म में आपकी डाउनलोड हो जाएगी। तो ये डाउनलोड पे क्लिक कर दीजिए आप, और इस डाउनलोड पे अगेन जो नीचे डाउनलोड दिख रहा है आपको एक और डाउनलोड, उस पर क्लिक कर दीजिए और ये आपकी एक्सेल फाइल आपकी आ गई। ये ओपन दिख रहा है जो आपको, ये इस ओपन पे क्लिक कर दीजिए और जो भी आपका ब्राउज़र, जो भी आप वो यूज़ कर रहे हो एप्लीकेशन, तो ये यहाँ पे देखिए अनटाइटल्ड एक फॉर्म मिल गया और इसको ओपन कर लीजिए। ओपन करोगे तो आपको स्टूडेंट की डिटेल, ये देखिए चूँकि एक ही स्टूडेंट ने वो दिया है, यहाँ पे रिस्पांस दिया है, इसलिए एक स्टूडेंट की यहाँ पे डिटेल मिल गई। तो जो भी रिस्पांस दिया एक्सेल फाइल में वो सारी की सारी डिटेल आ जाएगी। तो ये हमारा जो वीडियो है वही इस वीडियो में हम टेस्ट डिज़ाइन करना सीखेंगे कि कैसे बच्चों का ऑनलाइन हम असेसमेंट ले सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम ये भी लेके आएंगे कैसे हम बच्चों की ऑनलाइन अटेंडेंस ले सकते हैं। बहुत ईजी है, अगर ये टेस्ट समझ में आ गया तो अटेंडेंस तो बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगी। हमारे।